नमस्कार, state news haryana में आपका स्वागत है। मैं हूं अमित अमन। आज हम एक बार फिर से खुडाना में मौजूद हैं, जहां पे Imt की बात चली थी, लेकिन इस जगह पे काफ़ी जो दीवारें हैं इनके ग्राउंड की वो टूटी हुई हैं और पीछे उनका तोड़ने का रीज़न जो भी रहा उस पर मैं जाना नहीं चाहता। लेकिन उसके बाद इनका जो ट्रैक है वो भी उसके बाद एक हम अगर कहें कि ध्वस्त हो गया था। उसको बनाने के लिए कुछ बच्चों ने यहाँ पे जितने खड़े हैं इन्होंने एक अपने तरीके से, अगर मैं कहूँ मुहिम के तरीके से ही चलाई थी कि इन्होंने अपने गांव में कुछ लोगों से बात की और जिस तरीके से इन्होंने उसको बनाने की कोशिश की, लेकिन पिछले काफ़ी समय से ये चीज़ें भी नहीं हो पा रही थी। लेकिन अब इनका कुछ समाधान निकलता हुआ नज़र आ रहा है। तो मेरे पास जो विपक्ष के जो भी थे, जो ये काम चाहते थे कि हो जाए, वो भी मेरे साथ खड़े हैं और जिन्होंने ये काम करवाने की ठानी है या ये कहें कि जिन्होंने इसका जिम्मेदारी इनकी इसकी ली है कि हाँ मैं करवाऊंगा इस काम को, तो वो भी मेरे साथ हैं। आइए इनसे जान लेते हैं हम एक बार। सर आप बताइए, पहले तो ये बताइए कि प्रॉब्लम क्या थी?
प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर मुख्यमंत्री जी की रैली हुई थी, उसके बाद यहाँ पर ये जो ग्राउंड की चारों तरफ की दीवार है ये तोड़ दी गई थी, जिससे कि यहाँ पर जो ग्राउंड बच्चे रेस मारने के लिए आते थे, बाहर की साइड से भैंस गाय वगैरह आकर यहाँ पर बैठ जाते हैं।
जी जी,
तो हम इसको ठीक करवाना चाहते हैं।
कितने समय से?
ये मुख्यमंत्री जी की रैली कब की थी? फरवरी में, 24 फरवरी की मुख्यमंत्री जी की रैली थी। उसके बाद से
तो उसके बाद से आपने कहाँ कहाँ कोशिश की कि ये सही हो जाए ये चीज़ें?
हमने कहीं कोशिश नहीं की। जो भी ये युवा साथी ये कभी भाई विक्की से बात करते थे, कभी सरपंच भाई साहब से बात करते थे, और बस उसके बाद आज पहली बार ही ऐसा हमने किया है। उसके बाद आज
जी, तो हमारे साथ वो शख्स भी मौजूद हैं, अभी इनसे भी हम बात कर लेते हैं जिन्होंने जिम्मेवारी ली है कि मैं इस काम को करवाऊंगा। सर आप हमें बताइए, क्योंकि इनकी पिछले काफ़ी समय से ये मांग चल रही थी, तो आपने कब सोचा कि इसको करवाना भी चाहिए?
ऐसा है भाई साहब, <clears throat> इन बच्चों, युवा बच्चे यहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं, खेल स्टेडियम है ये। तो पिछली बार अभी अपने थोड़े दिन पहले फरवरी में सीएम साहब आए थे, तो ये रस्तों के लिए दीवारें ये तोड़ दी गई थी और ये <clears throat> सब कामों की जिम्मेवारी पंचायत को ही मिली थी। तो इसी वजह से इन युवा बच्चों की यही समस्या थी कि जितने भी बाहर से भैंस वगैरह गाय वगैरह यहाँ पर अंदर एंट्री कर देती हैं और ये गोबर वगैरह इस स्टेडियम का मतलब अनुशासनहीनता इस स्टेडियम में है फ़िलहाल।
जी
और ये हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है बच्चों की समस्या का समाधान। मैंने आज मैं अभी दूसरी दफ़ा आया हूँ, पहली बार आया था जब मैंने सरपंच साहब से भी बात की थी ना, उन्होंने भी आश्वासन दिया था कि ठीक है हम इस काम को जल्दी ही करवा देंगे। और आज मैं दूसरी बार इनके पास आया हूँ और इनको आश्वस्त किया है मैंने, इस काम को मैं और सरपंच से बात करूंगा, मैं और सरपंच दोनों मिलकर इस काम को हम ज़रूर से ज़रूर कल से स्टार्ट करवा देंगे।
जी
और भाई मानते हैं थोड़े बिजी थे इलेक्शन के चक्कर में, उस वजह से भाई बच्चों का जो समस्या थी ये बिल्कुल जायज़ समस्या थी और इसी वजह से मैं आज स्पेशल इन बच्चों के पास मैं आया हूँ और इनको आश्वस्त कर दिया है। सरपंच साहब से भी मैंने बात पहले भी की थी, मैं फिर भी करूँगा। और रही सरकारी ग्रांट की बात, जो भी सरकारी ग्रांटें थी रोडों की या गाँवों की कोई भी थी, सरकारी ग्रांट सभी जो सरपंचों ने जितने भी प्रस्ताव दिए थे वो सारी आ चुकी हैं। तो अभी आचार संहिता लगने में थोड़े दिन बाकी हैं, तो मैं इनको झूठा आश्वासन तो देकर नहीं जाऊँगा कि भाई सरकार से मैं इसको जल्दी करवा दूंगा, क्योंकि झूठा आश्वासन देने का कोई फ़ायदा नहीं है।
जी
अब तो जो भी काम सरकारी ग्रांटें आएंगी वो तो अब इलेक्शन के बाद ही हमारी सरकार दोबारा बनेगी तभी आएगी।
जी
और मैं सरपंच मिलकर इस काम को कल से स्टार्ट करा देंगे, चाहे हम कैसे भी स्टार्ट कराएं, चाहे हम अपनी जेब से स्टार्ट कराएं, चाहे हम कोई ना कोई समाधान निकाल के इन बच्चों का ये जो कार्य है इसको हम बिल्कुल स्टेडियम को साफ़ सुथरा करवा के, चार दीवारी करवा के, ट्रैक इनके लिए हम ट्रैक चालू करवा देंगे।
जी जी
इन सभी युवा साथियों को मैंने ये आश्वस्त किया है और मैं उम्मीद करता हूँ कि युवा साथी भी इस काम में पूरा सहयोग करेंगे।
जी धन्यवाद जी।
हाँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो अभी हम इन लोगों से भी एक बार पूछ लेते हैं कितने आश्वस्त हैं। आप सभी एक बार बताएं कि जो विक्की जो आपके सामने खड़े हैं, इन्होंने अभी जो बात कही है कि ये आपको आश्वस्त करते हैं कल से काम शुरू हो जाएगा, तो आप कितने लोगों को लगता है कि करवा देंगे कल से? सही है, सभी आश्वस्त हैं। चलो ठीक है, ये आप लोगों ने देख ही लिया कि ये लोग आश्वस्त हैं अब इनसे, और बाकी इनका काम बहुत जल्दी शुरू होने वाला है। मैं अपने सहयोगी राकेश के साथ Amit Aman, state news Haryana.
Rewari शहर का एकमात्र ISO certified प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र, जहां होगा आपकी हर छोटी दुर्लभ तथा असाध्य बीमारी का इलाज, वो भी बिना किसी ऑपरेशन, बिना किसी दवा और बिना किसी इंजेक्शन के। हमारे यहाँ एक्यूप्रेशर, एक्यूपंचर, लेजर एक्यूपंचर, वमन, जलनेति, सूत्रनेति, मसाज, mud bath, steam bath, yoga द्वारा migraine, cervical, slip disc, sciatica, chikungunya, मोटापे जैसी बीमारियों का स्थायी इलाज किया जाता है।
अब आपके शहर रेवाड़ी में हम लेकर आए हैं प्राकृतिक उपचार पद्धति, जो ऐसे लोगों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है जो लगातार वर्षों से एलोपैथिक दवाइयों खाकर परेशान हैं, लीवर और किडनी की समस्या से परेशान हैं, जैसे बीपी, शुगर, माइग्रेन, डिस्क की समस्या आदि के लिए एलोपैथी में एकमात्र उपचार ऑपरेशन और जीवन भर दवाइयों के ऊपर निर्भर है। लेकिन हमारी पद्धति में बिना किसी दवा और बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के प्राकृतिक उपचार पद्धतियों द्वारा इलाज किया जाता है। हमारे संस्थान में बीपी और शुगर के जो एलोपैथी में उम्र भर दवाइयाँ खाने के लिए बोला जाता है, उनका केवल कलर थेरेपी और मैग्नेटिक बेल्ट द्वारा स्थायी इलाज किया जाता है। हमारे सेंटर पे IVF और बांझपन की समस्या से जूझने वाली महिलाओं के लिए भी स्थायी इलाज है प्राकृतिक उपचार पद्धति द्वारा।
आयुर्वेद उपचार से भी बीमारियां ठीक की जाती है। अगर आप चिकित्सा केंद्र तक आने में असमर्थ हैं तो घर बुलाकर भी उपचार करवा सकते हैं। प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र RDS girls college के सामने, कालका रोड, रेवाड़ी। अगर आप अंग्रेजी दवाई खा खाकर थक चुके हैं तो आज ही संपर्क करें 9813743427।